सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल्स मोटोरोला और रेडमी की तरफ से। रेडमी का 9 प्राइम जो आपको मिलता है दस हज़ार में, दूसरी तरफ है Moto G9 जो अभी हाल ही में लॉन्च हुआ है साढ़े ग्यारह हज़ार का। तो दोनों में पंद्रह सौ का फ़र्क है। इस वीडियो में मैं इन दोनों मोबाइल्स में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या क्या कमियां हैं, क्या क्या अच्छाइयाँ हैं और आपको इन दोनों में से कौन सा लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। चलिए देखते हैं अगर आप खर्च करते हैं दस हज़ार रुपये तो रेडमी के 9 प्राइम के साथ क्या क्या मिलता है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले दिया गया है एक मिनी बॉक्स जिसमें पीछे की तरफ लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर रखे हुए मिल जाते हैं कुछ यूज़र मैनुअल। इसके बाद दिया गया है ये कवर जिसकी क्वालिटी आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है। इसके बाद मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर जिसका डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये डेटा केबल, इसकी लेंथ और क्वालिटी दोनों बहुत ज़्यादा अच्छी हैं और इसके साथ आपको टाइप सी केबल दी गई है। तो टाइप सी केबल का सपोर्ट आपको 9 प्राइम में मिल जाता है दस हज़ार में। इसके बाद आपको आखिर में रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर जो कि एक छोटा सा चार्जर है। इसके अंदर आपको आउटपुट मिलता है फाइव वोल्ट टू एम्पियर का ही। तो दोस्तों ये सिंपल सा दस वाट का ही चार्जर है, फास्ट चार्जर तो इसके साथ आपको नहीं मिलता। बाकी ये मोबाइल फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है, तो आप मार्केट से ख़रीद के एक अट्ठारह वाट का फास्ट चार्जर इस मोबाइल के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। अब ये सारा सामान आपको मिलता है रेडमी के 9 प्राइम के साथ दस हज़ार में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के कंटेंट्स आपको नॉर्मल ही दिए गए हैं, अगर फास्ट चार्जर भी होता तो काफ़ी अच्छा रहता। चलिए देखते हैं अगर आप पंद्रह सौ रुपये और ज़्यादा खर्च करते हैं तो साढ़े ग्यारह हज़ार में Moto G9 के साथ क्या क्या मिलता है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले रखा हुआ मिलता है मोबाइल, जिस पर कवर भी आपको पहले से ही लगा हुआ मिलता है। कुछ यूज़र मैनुअल दिए गए हैं इस तरीके से। एक मिल जाती है डेटा केबल, इसकी भी लेंथ और क्वालिटी दोनों अच्छी हैं और इसके साथ भी आपको टाइप सी केबल दी गई है। बाकी थोड़ी सी क्वालिटी वाइज मुझे ज़्यादा बेटर डेटा केबल लगी Redmi 9 Prime की। इसके बाद आपको आखिर में रखा हुआ मिल जाता है ये ब्लैक कलर में चार्जर। अब इस मोबाइल में आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी मिलता है और एक 20 वाट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही दिया गया है। तो चार्जर आपको ज़्यादा अच्छा दिया गया है Moto G9 के साथ। अब ये सारा सामान आपको मिलता है Moto G9 के साथ साढ़े ग्यारह हज़ार में। देखा जाए तो एक चीज़ में ये मोबाइल ज़्यादा बेटर है, इसके साथ आपको फास्ट चार्जर दिया गया है, Redmi 9 Prime के साथ नहीं मिलता, लेकिन इसकी कीमत भी पंद्रह सौ रुपये ज़्यादा है। तो रेट के हिसाब से देखा जाए तो दोनों मोबाइल्स इस चीज़ में अपनी जगह सही हैं, इसकी कीमत ज़्यादा है तो इसके साथ फास्ट चार्जर मिल जाता है। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन दिया गया है, लेकिन रेडमी के 9 प्राइम में आपको हार्ड प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन मिलता है। तो स्क्रैचेस की प्रॉब्लम आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है Moto G9 के बैक पैनल पे। वहीं दूसरी तरफ रेडमी के 9 प्राइम पे आपको बहुत ज़्यादा कम देखने को मिलती है ये प्रॉब्लम स्क्रैचेस की। तो डिज़ाइन की क्वालिटी ज़्यादा अच्छी है 9 प्राइम की। बाकी दोस्तों कुछ इस तरीके से आपको ग्रीन टाइप का कलर मिल जाता है Moto G9 का। आप देख सकते हैं लाइट की रिफ्लेक्शन इसके बैक पैनल पर काफ़ी अच्छी लग रही है। और रेडमी के 9 प्राइम में आपको ब्लू कलर के साथ साथ पर्पल कलर का इफेक्ट दिया गया है जो काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो लुक वाइज तो डिज़ाइन दोनों के ही बहुत अच्छे हैं। बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में तो Moto G9 में आपको पीछे की तरफ तीन कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है अड़तालीस मेगापिक्सल का और बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के। इसका फ्रंट कैमरा है आठ मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है। फिंगरप्रिंट स्कैनर बैक पैनल पे ही दिया गया है बीच में।
वहीं दूसरी तरफ Redmi के 9 Prime में आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है तेरह मेगापिक्सल का, दूसरा आठ मेगापिक्सल का, तीसरा पाँच और चौथा दो मेगापिक्सल का। इसका फ्रंट कैमरा भी आठ मेगापिक्सल का है और फिंगरप्रिंट स्कैनर इसमें भी आपको बैक पैनल पे ही मिल जाता है कैमरे के नीचे। दोस्तों कैमरे की परफॉर्मेंस दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है। कैमरे के अंदर दोनों ही मोबाइल्स काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं। बाकी दोस्तों आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन। आपको इन दोनों मोबाइल्स में किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। क्वालिटी ज़्यादा अच्छी होने की वजह से मुझे Redmi का 9 Prime ज़्यादा पसंद आया डिज़ाइन को लेकर। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में, तो दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको डिस्प्ले साइज़ दिया गया है 6.5 इंचेस का। दोनों के अंदर आपको साढ़े छः इंच की डिस्प्ले दी गई है, तो डिस्प्ले साइज़ के अंदर तो दोनों एक जैसे हैं। लेकिन एक कमी है Moto G9 में काफ़ी बड़ी। Moto G9 में आपको साढ़े ग्यारह हज़ार में I P S H D plus ही डिस्प्ले मिलती है, लेकिन Redmi के 9 Prime में आपको कम कीमत में I P S full H D plus display दी गई है। तो ये चीज़ ज़्यादा अच्छी है Redmi के 9 Prime के अंदर। अब दोस्तों बात करें यूज़र इंटरफेस के बारे में, तो 9 Prime में आपको यूज़र इंटरफेस कुछ इस तरीके से मिलता है। आप राइट साइड पर स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। मोटो के G9 में आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। इसके अंदर आपको स्टॉक एंड्रॉइड एक्सपीरियंस मिल जाता है। तो इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको ज़्यादा अच्छा यूज़र इंटरफेस दिया गया है Moto G9 के अंदर ही। इसके अंदर आपको ज़्यादा क्लीन यूज़र इंटरफेस मिल जाता है, ज़्यादा फालतू की ऐप्स इसके अंदर आपको देखने को नहीं मिलती। यूज़र इंटरफेस को लेकर Moto G9 ज़्यादा अच्छा है Redmi के 9 Prime से। दोनों मोबाइल्स के डिस्प्ले बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। अब दोस्तों डिज़ाइन जो है डिस्प्ले का वो दोनों में एक जैसा दिया गया है, नॉच वाला। इसी के साथ साइज़ भी दोनों में सेम है, एजिस बेजल्स भी लगभग बराबर ही मिल जाते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप क्वालिटी देखेंगे डिस्प्ले की, ब्राइटनेस देखेंगे, कलर्स देखेंगे तो वो आपको ज़्यादा अच्छी मिलती है Moto G9 के अंदर। हालांकि Redmi के 9 Prime में आपको फुल एच डी प्लस display दी गई है तो ये इसकी खूबी है, लेकिन एक्चुअल में जो क्वालिटी है डिस्प्ले की वो Moto G9 की ज़्यादा बेटर है। इसके डिस्प्ले की ब्राइटनेस भी, कलर्स भी ज़्यादा अच्छे लग रहे हैं। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे दोनों मोबाइल्स को आपको सिम की ट्रे मिलती है। Moto G9 के अंदर काफ़ी बड़ी कमी यह है, इसके अंदर आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ नहीं लगा सकते, लेकिन Redmi के 9 Prime में आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। ज़्यादा स्लिम आपको मिल जाता है Redmi का 9 Prime। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो दोनों में चार्जिंग पोर्ट, स्पीकर, माइक दिया गया है। हेडफोन जैक आपको Redmi के 9 Prime में नीचे की तरफ दिया गया है, मोटो में ऊपर की तरफ। राइट साइड से आप देखेंगे तो दोनों में वॉल्यूम के बटन्स और पावर के बटन्स दिए गए हैं। बाकी दोस्तों मोटो के G9 में आपको एक एक्स्ट्रा बटन भी मिल जाता है ऊपर की तरफ, जिससे आप अपना गूगल असिस्टेंट एक्सेस कर सकते हैं। ये इसमें आपको एक्स्ट्रा खूबी दी गई है। ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो दोनों में नॉइस कैंसिलेशन माइक दिया गया है, लेकिन Redmi के 9 Prime में आपको I R blaster भी मिल जाता है, जिससे आपका एम आई रिमोट काम करता है। तो टीवी वगैरह आप इस मोबाइल से चला सकते हैं, इसमें ज़्यादा अच्छी खूबी है। अब दोस्तों दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको मिलती है चार जी बी की रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज। इस चीज़ में दोनों एक जैसे हैं। और चौंसठ जी बी में से आपको मोटो के G9 में दी गई है उनचास जी बी के आसपास, लेकिन Redmi के 9 Prime में आपको तकरीबन पचास जी बी दी गई है। तो एक जी बी आपको और ज़्यादा मिल जाती है Redmi के 9 Prime में Moto G9 से, और इसकी कीमत भी पंद्रह सौ रुपये कम है। तो इस चीज़ में ज़्यादा बेटर है Redmi का 9 Prime। बाकी दोस्तों दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको एंड्रॉयड का बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन दिया गया है, एंड्रॉयड 10। ये चीज़ आपको दोनों में बहुत अच्छी मिल जाती है।
बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो मोटो के जी नाइन में आपको बैटरी दी गई है पाँच हज़ार एम एच की और रेडमी के नाइन प्राइम में आपको बैटरी दी गई है पाँच हज़ार बीस एम एच की। इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। बैटरी के अंदर दोनों ही मोबाइल्स बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। Moto G9 के अंदर और ज़्यादा अच्छी खूबी यह है, इसके साथ आपको फास्ट चार्जर दिया गया है। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में तो मोटो के जी नाइन के अंदर आपको मिलता है स्नैपड्रैगन 662 प्रोसेसर और रेडमी के नाइन प्राइम में आपको दिया गया है मीडियाटेक का जी एटी प्रोसेसर। अब देखिए, अगर आप एक हैवी यूज़र हैं तो इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको काफ़ी बढ़िया ही परफॉर्मेंस देखने को मिलती है। इन दोनों की कीमतों के हिसाब से इन दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको काफ़ी बढ़िया प्रोसेसर दिए गए हैं। लेकिन रेडमी का नाइन प्राइम और भी ज़्यादा अच्छा है, इसकी कीमत भी पंद्रह सौ रुपये कम है और इसके अंदर आपको Moto G9 की तरह काफ़ी अच्छा प्रोसेसर मिल जाता है। अब ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं इन दोनों मोबाइल्स में। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़ आपको इन दोनों में से कौन सा लेना चाहिए, कौन सा नहीं। तो मैटर सबसे पहले ये करता है कि आपको मोटोरोला पे ज़्यादा भरोसा है या फिर रेडमी पे। इसके बाद आपकी जो मेन ज़रूरत की चीज़ है वो किस मोबाइल में ज़्यादा अच्छी है। तो देखिए, अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का कैमरा, तो कैमरे के अंदर दोनों अच्छे हैं, आप दोनों में से कोई सा भी ले सकते हैं। लेकिन अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की डिस्प्ले, तो डिस्प्ले को लेकर दोनों मोबाइल्स में एक एक खूबी है। रेडमी के नाइन प्राइम में आपको full H D plus display दी गई है और मोटो के जी नाइन के अंदर आपको डिस्प्ले के कलर ज़्यादा बेटर मिल जाते हैं। हालांकि इसमें कमी यह है एच डी प्लस डिस्प्ले है। तो दोनों में एक एक खूबी है डिस्प्ले को लेकर। ये आपकी पसंद की बात है कि आपको डिस्प्ले के कलर्स अच्छे चाहिए तो आप Moto G9 ले लीजिएगा, लेकिन अगर आपको full H D plus display चाहिए तो आप रेडमी का नाइन प्राइम खरीदिएगा। इसके अलावा दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का डिज़ाइन तो आप रेडमी का नाइन प्राइम लीजिएगा, इसका डिज़ाइन आपको क्वालिटी वाइज ज़्यादा अच्छा मिल जाता है। और अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का प्रोसेसर और रैम और स्टोरेज, तो ये दो चीज़ें आपको रेडमी के नाइन प्राइम में Moto G9 की तरह मिल जाती हैं कम कीमत के अंदर ही। तो इन दो खूबियों के लिए भी आप रेडमी का नाइन प्राइम खरीदिएगा, आपको कम कीमत में काफ़ी अच्छी मिल जाती हैं। आखिर में दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की बैटरी, तो बैटरी में दोनों अच्छे हैं, आप दोनों में से कोई सा भी ले सकते हैं। बाकी Moto G9 के साथ आपको फास्ट चार्जर दिया गया है क्योंकि इसकी कीमत ज़्यादा है। तो दोस्तों दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको कुछ कुछ कमियां भी मिलती हैं, कुछ कुछ खूबियां भी हैं। Moto G9 के अंदर दो सबसे बड़ी कमी ये है तो इसके अंदर आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ नहीं लगा सकते। दूसरा इसके अंदर आपको एच डी प्लस से डिस्प्ले दी गई है। लेकिन इन दो कमियों के अलावा Moto G9 में तीन खूबियाँ दी गई हैं। एक तो कैमरा, दूसरा कलर्स डिस्प्ले के काफ़ी अच्छे हैं और तीसरा फास्ट चार्जर दिया गया है। वहीं दूसरी तरफ रेडमी के नाइन प्राइम में आपको पांच खूबियाँ दी गई हैं। एक तो अच्छा कैमरा, दूसरा अच्छा डिज़ाइन जिसकी क्वालिटी ज़्यादा अच्छी है, तीसरा इसके अंदर आपको full H D plus display दी गई है, चौथा इसके अंदर आपको बैटरी काफ़ी अच्छी मिल जाती है Moto G9 की तरह, लेकिन इसकी कीमत कम है, और पांचवा इसके अंदर आपको प्रोसेसर काफ़ी अच्छा दिया गया है Moto G9 की तरह और वो भी कम कीमत के अंदर ही। बाकी दोस्तों वैसे देखा जाए तो रैम और स्टोरेज भी इसके अंदर आपको Moto G9 की तरह ही मिल जाती है कम कीमत में। तो देखा जाए तो इन दोनों मोबाइल्स में ज़्यादा खूबियाँ हैं रेडमी के नाइन प्राइम के अंदर। वैसे तो दोनों ही मोबाइल्स लगभग एक जैसे ही हैं, काफ़ी खूबी आपको दोनों के अंदर मिल जाती हैं, लेकिन रेडमी का नाइन प्राइम आपको इस चीज़ से और ज़्यादा अच्छा मिल जाता है, इसकी कीमत पंद्रह सौ रुपये कम है। रेट के हिसाब से देखा जाए तो नाइन प्राइम ज़्यादा बेटर है मोटो के जी नाइन से। आप बताइएगा नीचे कमेंट करके आपको इन दोनों मोबाइल्स में कौन सा ज़्यादा पसंद आया, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।